Hey guys, welcome back to Lajawab Flavours. इतनी गर्मियाँ आ चुकी हैं तो हम आइसक्रीम तो ज़रूर बनाएंगे, पर मज़ा तब आएगा जब आइसक्रीम सिर्फ थ्री इंग्रेडिएंट्स से बनेगी और हेल्दी भी होगी। और मैंगोज़ तो हम सबको पसंद है, तो आज हम सबसे पहले बनाने वाले हैं mango ice cream. इसी तरह की मैं आपके लिए और बहुत सारी रेसिपीज़ लाने वाली हूँ, तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। और इतनी इजी और टेस्टी Recipe है तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। तो चलिए बिना देर करे Recipe शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लेंगे टू मैंगोज़। ये मैंने मीडियम साइज़ के दो आम लिए हैं। इन्हें छील लेंगे और छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। अब हम लेंगे एक ज़िपलॉक बैग। इस तरीके का ये बैग होता है, इसमें एक तरीके की ज़िप होती है, तो ये आपको बहुत ही इजीली मार्केट से मिल जाएगा। और अब हम इसके अंदर मैंगोज़ डाल देंगे और इन मैंगोज़ को हम फ्रीज़र में रखेंगे ताकि ये बिल्कुल जम जाएं, लाइक हमें इन्हें फ्रीज़ करना है। और अब हम इसे एक घंटे के लिए फ्रीज़र में रख देंगे। जब तक हमारे मैंगोज़ फ्रीज़ हो रहे हैं तब तक हम लेंगे एक बाउल और इसके ऊपर एक छानी रख देंगे। इस तरीके की स्टील वाली छानी रखनी है। और यहाँ पे मैंने 250 ग्राम का दही का पैकेट लिया है और ये दही हम इस छानी के ऊपर डाल देंगे। बेसिकली हमें यहाँ पर एक हंकर्ड तैयार करना है, गाढ़ा दही तैयार करना है। आप चाहें तो जो मलमल के कपड़े में बांध के टंगा के रखते हैं दही को, उस तरीके से भी कर सकते हैं और इस तरीके से भी कर सकते हैं। और अब हम इस दही को भी एक घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। इसे फ्रीज़र में नहीं रखना, इसे फ्रिज में रखना है। एक घंटे बाद अब मैंने इन्हें फ्रीज़र से निकाल लिया है और अब आप देखिए ये एकदम अच्छे से फ्रीज़ हो चुके हैं। और अब हम इन्हें बाहर निकाल लेंगे। इन्हें हम डालेंगे एक मिक्सर जार में। आप थोड़ा-थोड़ा करके इन्हें ब्लेंड कर सकते हैं। बेसिकली हमें इन्हें मिक्सर जार में डालकर प्यूरी करना है। ज़्यादा फुल मत करिएगा वरना इसे ब्लेंड होने में मुश्किल होगा। देखिए इसे एक बार ब्लेंड कर लिया है और ये इस तरीके का दिख रहा है। अब हम इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर इसे दोबारा से चर्न करेंगे जब तक ये बिल्कुल प्यूरी नहीं हो जाता। और ये देखिए इस तरीके से ये लगेगा बनने के बाद। इसी तरीके से दूसरा बैच भी रेडी कर लेंगे। और ये देखिए हमारा गाढ़ा दही भी बिल्कुल रेडी हो चुका है। इसका पानी बिल्कुल अलग हो गया है और अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। अब हम इसे विस्क की हेल्प से अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि ये बिल्कुल क्रीमी हो जाए। और ये देखिए दही हमारा अच्छे से क्रीमी हो गया है, एकदम पीक्स निकल आई हैं, बहुत ही क्रीमी लग रहा है दिखने में। अब हम इसके अंदर मैंगो प्यूरी ऐड करेंगे और ध्यान रखिएगा कि सिर्फ वन फोर्थ पार्ट ही दही होना चाहिए, दही ज़्यादा नहीं ऐड करना है, अदरवाइज़ हमारी आइसक्रीम जो है वो थोड़ी खट्टी लगेगी। अगर आप mango ice cream को और ज़्यादा क्रीमी बनाना चाहते हैं तो आप इसमें थोड़ा सा अमूल फ्रेश क्रीम भी ऐड कर सकते हैं और अच्छे से मिक्स कर सकते हैं इसके साथ। पर मैं इसे हेल्दी बनाना चाहती थी तो मैंने इसमें कोई क्रीम ऐड नहीं किया है। इनफैक्ट हम इसमें चीनी भी ऐड नहीं करेंगे। सारी मैंगो प्यूरी डालने के बाद हम इसे अब अच्छे से मिक्स कर देंगे।
और जैसे कि मैंने आपको बताया था कि हम इसके अंदर चीनी ऐड नहीं करेंगे, उसकी जगह हम इसमें ऐड करेंगे हनी। और हनी इस आइसक्रीम को बहुत अच्छा सा टेस्ट भी देगा। सो इसमें मैंने ऐड किया है टू टेबल स्पून हनी। अगर आप मीठा ज़्यादा पसंद करते हैं तो थोड़ा एक्स्ट्रा डाल सकते हैं। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बैटर रेडी होने के बाद आप इसे एक बार टेस्ट कर सकते हैं और अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग जिस भी चीज़ की आप क्वांटिटी बढ़ाना चाहते हैं आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और इसके बाद इसे थोड़ा सा और टेस्टी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ऐड किए हैं थोड़े से मैंगो के पीसेस। यहाँ पर आप डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें ऐड कर सकते हैं। आप इसमें किशमिश ऐड कर सकते हैं, डिफरेंट तरीके का ड्राई फ्रूट ऐड कर सकते हैं। और हमारा आइसक्रीम बेस बिल्कुल रेडी है। अब हम इसे सेट करने के लिए रखेंगे और मैं इसे सेट कर रही हूँ एक लंच बॉक्स के अंदर। आप किसी भी बॉक्स में या फिर कंटेनर में इसे सेट कर सकते हैं। इसी तरीके से बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने ओरियो आइसक्रीम की रेसिपी भी शेयर कर रखी है अपने दूसरे चैनल पे, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप वहां ज़रूर चेक करिएगा। और रेसिपी पसंद आए तो चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा। बैटर डल चुका है, अब हम इसे रखेंगे फ्रीज़र में सेट होने के लिए। यहाँ पर काम हमारा ख़त्म नहीं हुआ है। अगर आप चाहते हैं कि आपकी आइसक्रीम क्रीमी बने, बहुत अच्छी बने, तो एक और टिप है जिसका आपको ध्यान रखना है। ये देखिए, आइसक्रीम को मैंने आधे घंटे के लिए फ्रीज़र में रख दिया था और ये थोड़ी सी सेट हो चुकी है। अब हम कंटेनर को खोलेंगे और एक बार इसे स्पून की हेल्प से मिक्स कर देंगे। सो, ये स्टेप करना बहुत ज़रूरी है। अब हम इसको इवन कर देंगे और दोबारा से फ्रीज़र में रख देंगे तीन से चार घंटे के लिए, जब तक ये प्रॉपर सेट नहीं हो जाती। मैंने आइसक्रीम को चार घंटे के लिए फ्रीज़र में रखा था और अब आप देख सकते हैं ये बहुत अच्छे से सेट हो गई है, पर इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल बर्फ़ जैसी नहीं है। आइसक्रीम स्कूपर को मैंने गर्म पानी में डाल के रख दिया था दो मिनट के लिए और अब हम आइसक्रीम को निकालेंगे। अगर आपके पास स्कूपर नहीं है तो आप स्पून की हेल्प से भी निकाल सकते हैं। और अब हम इस आइसक्रीम को सर्व करेंगे। ट्रस्ट मी, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनी थी, तभी मैंने आपके साथ इस रेसिपी को शेयर किया है। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो आप भी अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इस रेसिपी को शेयर करिएगा और उनके लिए भी बनाइएगा। और अब आप देख ही रहे होंगे कि कितनी ज़्यादा क्रीमी लग रही है ये दिखने में। सिंपल से इंग्रेडिएंट्स थे। इसी तरीके से मैंने और भी रेसिपीज शेयर कर रखी हैं, तो उनको भी ज़रूर चेक करिएगा। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ यार फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लो। इसी तरह की मैं और बहुत सारी रेसिपीज़ लाने वाली हूँ। और ऐसा भी नहीं है कि इसे बनाना बहुत मुश्किल था, बहुत ही ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स का हमने यूज़ किया हो। हेल्दी है यार, ज़रूर ट्राई करिएगा इस रेसिपी को। हम मिलेंगे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Till then bye bye, take care.